हेलो फ्रेंड्स, Home's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ tomato soup की रेसिपी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। सर्दियों में सूप पीना किसको पसंद नहीं होता, सबको पसंद होता है, चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो, सब इसको बेहद ही चाव से पीते हैं। तो आज मैं tomato soup की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। एकदम हेल्दी वर्जन में हम सूप बनाएँगे और सिर्फ घर की चीज़ों से ही हम सूप बनाएँगे। कोई भी एक्स्ट्रा Ingredients आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों से ये सूप बनाएँगे जो हमेशा हमारे घर में अवेलेबल रहती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना। तो tomato soup बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो टमाटर और दो गाजर ली हैं। गाजर कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप गाजर को ऐड नहीं करना चाहते हैं तो इनको स्किप कर दें। अब सबसे पहले हमने टमाटर और गाजर को रफली चॉप कर लेना है। बहुत छोटे टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है, हम मोटे-मोटे टुकड़ों में ही इनको कट करेंगे। तो मैंने टमाटर और गाजर दोनों को ही कट कर लिया है। अब हमने एक प्रेशर कुकर लेना है। कुकर में डालेंगे एक tablespoon Desi ghee. अगर आपके पास बटर है तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ी इलायची और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी। खड़े मसालों के भुन जाने के बाद आठ से दस कली लहसुन डालेंगे। लहसुन को गोल्डन होने तक हमने पकाना है। लहसुन पक जाने के बाद एक चम्मच ग्रेटेड अदरक डालेंगे और साथ में ही डालेंगे प्याज। मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके लिया है। अब लगातार चलाते हुए प्याज को हमने पका लेना है हल्का सा ट्रांसल्यूसेंट होने तक। प्याज को हमने गोल्डन नहीं होने देना है। मीडियम फ्लेम पर हमने इसको सिर्फ ट्रांसल्यूसेंट होने तक ही पकाना है। तो ये देखिए मैंने प्याज को पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और गाजर। जो हमने टमाटर और गाजर चॉप करके रखे हुए थे वो एक साथ में ही हमने सारे डाल देनी है। साथ में ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और दो कप डालेंगे पानी। बस, और हमने अभी कुछ भी नहीं डालना है, बाकी के मसाले हम बाद में ऐड करेंगे। बढ़िया से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और ढक्कन लगाकर दो से तीन सीटी आ जाने तक हमने इनको पका लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है। तीन सीटी लग चुकी हैं, कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो चुका है। अब हम ढक्कन खोलकर देखते हैं कि हमारी सब्जियों की कंडीशन क्या है। तो ये देखिए सारी चीज़ें बढ़िया से पक चुकी हैं, गल चुकी हैं। अब 10 मिनट तक हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो हम इसमें से सबसे पहले तो खड़े मसाले निकालेंगे, जो हमने खड़े मसाले डाले थे। अब एक ग्राइंडिंग जार लेना है और टमाटर को जार में डालना है। टमाटर को हमने पानी के साथ ही ग्राइंड करना है, पानी अलग नहीं निकालना है। तो मैंने डाल दिया है जार में। आप ढक्कन लगाकर बढ़िया तरीके से सभी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे तरीके से ग्राइंड हो चुकी हैं। अब एक पैन के ऊपर रखेंगे छलनी और टमाटर के पेस्ट को छान कर पैन में डालेंगे, ताकि इसमें जो भी बीज हैं और टमाटर के छिलके हैं वो छनकर अलग हो जाएँ और एक स्मूथ सूप हमारा बनकर तैयार हो।
अगर आपको लगे कि आपका पेस्ट हल्का सा गाढ़ा हो गया है, आपको छानने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको छान सकते हैं। तो ये देखिए मैंने छान लिया है मिक्सचर को और इतने से छिलके और बीज इसमें से निकले हैं जिनको हमने हटा देना है। अब आधा चम्मच चीनी डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच chaat masala, आधा छोटा चम्मच ही मैंने इसमें देगी लाल मिर्च ऐड किया है। एक चौथाई कप डालेंगे पानी और सभी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके मीडियम फ्लेम पर पूरा पाँच से छः मिनट तक हमने सूप को पकाना है। वैसे तो सभी चीज़ें अच्छे से पक गई थी। जब तक सूप बॉयल होता है तब तक हम सूप के लिए ब्रेड क्रूटन्स बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप ब्रेड क्रूटन्स नहीं बनाना चाहते हैं तो बिना ब्रेड क्रूटन्स के भी ये सूप बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। लेकिन अगर ब्रेड क्रूटन्स डालकर आप सूप को सर्व करेंगे तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो क्रूटन्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो breads लिए हैं। सबसे पहले हम इनके कॉर्नर्स को हटाएंगे और फिर इस तरह से इनको स्क्वायर शेप में छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके तैयार कर लेंगे। तो breads को मैंने कट कर लिया है पीसेस में। अब एक पैन में मैंने डाला है एक टेबलस्पून Desi ghee. आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। घी गर्म हो जाने के बाद हम इसमें ब्रेड के पीसेस डालेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इनको पका लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से गोल्डन और क्रिस्पी हमारे क्रूटन्स बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। यहाँ पर हमारा सूप भी बॉईल हो चुका है। पूरा पाँच से छः मिनट तक मैंने इसको बॉईल कर लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया कलर हमारे सूप का आया है। कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है, ऐसी ही कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए थी। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म सूप को सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, सिर्फ घर की चीज़ों से रेस्टोरेंट से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी और healthy soup बनकर तैयार हो गया है। आप भी ये सूप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और झटपट से ये सूप बनकर तैयार हो जाता है। एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट या मेहनत आपकी नहीं लगेगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।